Hi everyone, welcome to my channel Ruchi style and tips. And जैसा कि आप सभी जानते हो कि इस टाइम पे inspired makeup look series चल रही है, तो ये वाला लास्ट वीडियो है उस सीरीज का। और आज मैंने ये वाला जो makeup look create किया है ये है kareena kapoor khan का inspired makeup look. और ये makeup look कैसा लगा है आपको प्लीज़ नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताना और वीडियो को लाइक कर देना, ज़्यादा से ज़्यादा share करना। तो ये वाला makeup look मैंने कैसे क्रिएट किया है, चलो टाइम नहीं वेस्ट करते और देख लेते हैं। तो इस makeup look को क्रिएट करने के लिए सबसे पहले मैंने यूज़ किया है टोनर का। आप अगर टोनर नहीं यूज़ करते हो तो आप गुलाब जल यूज़ कर सकते हो, एज ए टोनर बहुत अच्छा काम करता है। तो टोनर लगाने के बाद क्या होगा कि जो हमको स्वेट की प्रॉब्लम ज़्यादा होती है वो नहीं होगा और हमारा मेकअप फिक्स रहेगा, बहुत ज़्यादा फैलेगा नहीं, पैची नहीं लगेगा। तो उसके बाद मैं लगा लेती हूँ मॉइस्चराइज़र। आपकी कैसी भी स्किन हो, सर्दी हो गर्मी हो, आपको मॉइस्चराइज़र अवॉइड नहीं करना है अगर आप चाहते हो कि आपका मेकअप फ्लॉलेस लगे तब। फिर हम लगाएंगे प्राइमर, और प्राइमर अप्लाई करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। आपको स्वेट की प्रॉब्लम आती है तब, और आपका मेकअप पैची नहीं लगे इसके लिए भी आपको लगाना होगा। फिर हम लगाएंगे फाउंडेशन। फाउंडेशन मैं पूरे फेस पे अप्लाई करूंगी, नेक एरिया पे अप्लाई करूंगी। नेक एरिया आपको बिल्कुल भी अवॉइड नहीं करना, आपको आपके ईयर बिल्कुल भी अवॉइड नहीं करने हैं। और फिर उसको मैं ब्लेंड कर लूँगी। तो ब्लेंड करना सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है। आप ब्लेंड करने में बहुत ज़्यादा ध्यान रखो कि आपका, आप जो रगड़ के अगर आप ब्यूटी ब्लेंडर से कर रहे हो तो ब्यूटी ब्लेंडर को रगड़ना नहीं है, उसको बहुत अच्छे से पैट पैट करते हुए बस आपको ब्लेंड कर लेना है पूरे फेस पे। एंड then फिर आप देखोगे कि एक अलग ही ग्लो आएगा, वो बहुत ज़्यादा सुंदर लगेगा। और पूरे आप वैसे उसको फेस पे अप्लाई कर लो, फिर ब्यूटी ब्लेंडर वही वाला आप ईयर एरिया में भी अप्लाई कर लो। तो इतना होता है ब्यूटी ब्लेंडर में कि इससे आपके एयर बहुत अच्छे से हो जाएंगे। तो मैं नेक एरिया भी ब्लेंड कर लेती हूँ। फिर अभी मैं लगाऊंगी कंसीलर। कंसीलर मैं आईलिड पे लगा लूँगी और आईब्रोज के ऊपर लगाऊंगी, नीचे लगाऊंगी और अपनी जो मेरा वाट, मेरी वाटर लाइन है वहाँ पे लगा लूँगी। तो मैं दोनों तरफ दोनों आईज पे लगा के अच्छे से फिर उसको मैं लिप्स के आसपास लगा लूँगी। जहाँ भी मुझे लगेगा कि थोड़ा सा डार्कनेस है वहाँ पे मैं लगा लूँगी। और ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से उसको बचा, बस अच्छे से आपको ब्लेंड कर देना होता है।
फिर मैं लूँगी आई शेडो का ये वाला शेड और उसको अपने आईलिड पे अप्लाई कर लूँगी। तो आईलिड पे इसको अच्छे से ब्लेंड कर लेना है, क्योंकि आप अगर फिंगर टिप्स की हेल्प से कर रहे हो तो बहुत ज़्यादा ध्यान देना होगा, कहीं भी कम ज़्यादा ना रह जाए, उसको अच्छे से पूरे आईलिड पे अप्लाई करना है। जैसे मैं कर रही हूँ आप भी सेम प्रोसेस में करें। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने कैसे किया है, आप भी सेम प्रोसेस में कर सकते हो। यहाँ से लूँगी मैं सिल्वर कलर एंड उसको मैं अपनी जो मेरी लिड है वहाँ पे लगा लूँगी, आईब्रोज पे भी मैं अप्लाई कर लूँगी। अभी मैं लगाऊंगी आईलाइनर और आईलाइनर मैं एक ब्रश की हेल्प से लगा लूँगी। तो आईलाइनर पे उन्होंने थोड़ा सा विंग क्रिएट किया था, करीना कपूर का जो लुक है उसमें आप देखोगे तो थोड़ा सा विंग है, तो मैं भी सेम वैसा ही बनाने की कोशिश कर रही हूँ। यहाँ पे हल्का सा विंग देते हुए मैं पूरा लाइनर अप्लाई कर लूंगी। तो आप देख सकते हो मैंने कितना प्यारा सा आईलाइनर क्रिएट किया है। आप भी सेम प्रोसेस में करना। अगर ये वाला लुक आप क्रिएट कर सक करते हो तो मुझे Instagram पे टैग करना, मैं आपको अपनी स्टोरी में जरूर डालूंगी। फिर लगाऊंगी मैं मस्कारा। तो मस्कारा लगाने से जो पलकें होती हैं वो बहुत खुली खुली और काफ़ी ज़्यादा बड़ी बड़ी नज़र आने लगती हैं। तो इससे अगर आपकी आंखें छोटी होंगी तो वो भी बड़ी नज़र आएंगी और देखने में आंखों का लुक बहुत ज़्यादा अच्छा आएगा। तो फिर देखने में बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा और इसलिए यहाँ पे मैंने अप्लाई कर लिया है। फिर उसके बाद अब हम लगा लेंगे काजल। काजल का यहाँ पे मैं मोटा सा लुक क्रिएट करूंगी, क्योंकि वो आप देखोगे अगर करीना कपूर की जो मैंने इंस्पायर्ड लुक किया है तो उसमें उन्होंने थोड़ा सा थिक लगाया था, तो इसलिए मैं उसको थोड़ा सा थिक लगाऊंगी काजल अपना, और एक प्यारा सा लुक इससे आ जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने कैसे काजल अप्लाई कर लिया है। आपको भी सेम प्रोसेस में कर लेना है। और कैसा लगा है makeup look इसके लिए प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट ज़रूर करना। फिर सेम स्पूली से हम करेंगे अपनी आईब्रोज को फिल। आईब्रो फिल करना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अगर आप कोई भी मेकअप करो, आप आईब्रो फिल कर लो और लिपस्टिक लगा लो, आधा मेकअप तो आपका यूं ही लगने लगेगा कि आपने कर लिया है। तो मुझे आईब्रोज फिल करना बहुत ज़्यादा। तो आई मेकअप कंप्लीट हो गया है। अब मैं लगाऊंगी कॉम्पैक्ट, और कॉम्पैक्ट मैं पूरे फेस पे लगाऊंगी, जहाँ जहाँ भी हमने मेकअप अपना बेस करा हुआ है वहाँ पे लगाऊंगी। और जहाँ पे आपको स्वेट की प्रॉब्लम ज़्यादा होती हो वहाँ पे लगा लेना, क्योंकि अगर आप कॉम्पैक्ट लगा लोगे तो इससे स्वेट की प्रॉब्लम बहुत हद तक कम हो जाएगी। और फिर मैं नेक एरिया अवॉइड नहीं करने वाली हूँ, मैं नेक एरिया पे भी लगाऊंगी।
अब मैं करूँगी कंटोरिंग। तो कंटोर मैं सबसे पहले नोज़ का कंटोर करूँगी और उसको अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी। तो अगर आप नोज़ का कंटोर करते हो तो आपकी नोज़ अगर शेप में नहीं है और नहीं सही लग रही है तो इससे आप अपनी नोज़ को किसी भी शेप में बना सकते हो। फिर हम करेंगे चिक्स का कंटोर। तो इससे आपके जो तो इससे जो चिक्स हैं वो एक शेप में आएंगे और साथ ही आपका जो कट्स होंगे आपके फेस के वो बहुत अच्छे से नजर आएंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कितना फर्क आ गया है दोनों तरफ की चीक्स में। अगर आपको काफ़ी चबी चबी सा आपका फेस है तो आपको बहुत इम्पॉर्टेंट होगा कि आप कंटोर करो, इससे आपका जो फेस है वो अलग ही लुक आएगा। फिर मैं लगाऊंगी थोड़ा सा हाइलाइटर अपनी नोज़ पे और लगाऊंगी अपने चीक्स पे। साथ ही जहाँ भी मुझे चाहिए कि मेरे फेस को हाईलाइट करना है वहाँ पे मैं लगा लूँगी। तो आप भी वहीं पे लगा सकते हो जहाँ भी आपको लगे कि आपका फेस थोड़ा सा हाईलाइट होना चाहिए, चमकना चाहिए, बस वहीं आप लगा लो। फिर लगाऊंगी मैं ब्लश, और ब्लश क्योंकि kareena kapoor का जो फेस है वो काफ़ी ज़्यादा रेड लग रहा था तो इसलिए ब्लश मैं थोड़ा सा ज़्यादा यहाँ पे अप्लाई करूँगी। और नोज़ पे भी हल्का सा मैं अप्लाई करूँगी क्योंकि उनकी नोज़ भी काफ़ी रेड कलर की लग रही थी तो इसलिए मैंने ये किया है। अब लगाऊंगी मैं लिप लाइनर, और लिप लाइनर को मैं थोड़ा सा अपने जो मेरे नीचे का लिप्स है उससे मैं थोड़ा सा बाहर लगा रही हूँ, जिससे कि मेरा जो नीचे वाला लिप्स है वो थोड़ा सा थिक लगे, क्योंकि kareena kapoor का नीचे वाला लिप्स काफ़ी ज़्यादा थिक है तो इसलिए मैंने अपने लिप को ऐसा क्रिएट किया है। फिर एक कोड में लगा लूँगी इसी से लिप लाइनर से। तो अब लगाऊंगी मैं लिपस्टिक, और उसके बाद फिर हम देख लेते हैं अपना फाइनल एंड लास्ट लुक। तो गाइज ये रहा हमारा फाइनल लुक एंड कुछ ऐसे मैंने अपना फाइनल लुक क्रिएट किया है। आपको कैसा लगा है, होप कि आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक कर देना, फ्रेंड्स एंड फैमिली में ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करना। और आप मेरे चैनल पे नए हो, फर्स्ट टाइम आए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करते हुए जाना, बेल आइकन भी हिट करना जिससे कि मेरे वीडियो आपको मिलती रहे। मैं मिलूंगी फिर से एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye, take care and love you all.